साजा कर रही है विश्वशांती दर्शन पर कहानिया अनोखी सी राजा ने पंडित जी को अपने दर्बार में आमंतरित किया पंडित जी दर्बार में पहुंचे राजा ने उनसे कई विशों पर गहन चर्चा की चर्चा समाप्थ होने के पश्चाद जब पंडित प्रस्थान करने लगे तो राजा ने उनसे कहा पंडित जी आप अगर उन्होंने पूछा आप ऐसा क्यों कह रहे हैं राजन राजा ने कहा पंड़े जी आपके पुत्र को ये भी नहीं मालूम कि सोने और चांदी में अधिक मूलिवान क्या है ये सुनकर सारे दरबारी हसने लगे सब को यह हसता देख पंड़े जी ने सोयम को बहुत अपमानित मह पूछा पिताजी आप आज इतने उदास क्यों है पंड़े जी ने दुखी मन से कहा क्या तुम मेरे एक प्रशन का उत्तर दोगे पूछिए पुत्र बोला ये बताओ कि सोने और चांदी में अधिक मूलिवान क्या है सोना अधिक मूलिवान है पुत्र ने तबाक से उत्तर पुत्र का उत्तर सुनने के बाद पंड़े जी ने पूछा तुमने इस प्रशन का सही उत्तर दिया फिर राजा तुम्हें मूर क्यों कहते हैं वे कह रहेते कि तुम्हें सोने और चांदी के मूलिवान नहीं है पिताजी की बास सुनकर पुत्र सारा मादरा समझ गया वो ब मुझे वहाँ से जाता हुआ देखकर राजा अक्सर मुझे बुलाते हैं और अपने एक हाथ में सोने और एक हाथ में चांदी का सिक्क्र रखकर पूछते हैं कि इन दोनों में से तुम्हें जो मूलिवान लगे वो उठा लो मैं रोज चांदी का सिक्खा उठाता हूँ ये देखकर विलोग मेरा परहास करते हैं और मुझे पर हसते हैं मैं फिर भी चिपचा वहाँ से चला जाता हूँ पूरी बात सुनकर पंडिची बोले पुत्र जब तुम्हें मालूम है कि सोने और चांदी में अधिक मुलिवान सोना है तो सोने का सिक्का उठा कर ले आया करो न क्यों सोयम को उनकी दृष्टी में मूर्ग साबित करते हो तुम्हारे कारण देखो मुझे भी अपमानित हो उठे और कईयों ने प्रेम से उसका अभिवादन किया पंडिची को बहुत अश्र हुआ कि इतने लोग मेरे बेटे को आशिरवात दे रहे फिर पुत्र ने कहा पिताश्री इन में से अधेकतर लोगों को धंका काम नहीं मिल पाता है और कईयों को तो कई दिन तक खाना भी नसीब नहीं होता है हर बात जब मैं चांडी का सिक्षा उठाता हूं तो इन में से किसी एक को आकर दे देता हूं इनके लिए उसका मूली इतना है कि एक ही सिक्रे से कई सारे लोगों के भोजन का प्रबंद हो जाता है खुश्क लोगों के पेट भरने के बाद वी काम पर चले जाते हैं तो लिटा जीग्षा के लिए मुझे रोकना और अपने हाथ में सोने और चान्दी का सिक्क्र बन गया है अकसर वो ये खेल मेरे साथ dalla करने और मैं चांदी का सिक्का लेकर चलाता हूँ जिस दिन मैंने हाँ पितादी जिस दिन मैंने सोने का सिक्का उठा लिया ना उस दिन ये खेल खतम हो जाएगा बंद हो जाएगा और तब मैं गरीबों को कुछ भी नहीं दे पाऊँगा इसलिए मैं कभी भी सोने का सिक्का ने उठा था पंडित जी को पुत्र की बास सुझ में आई और उस पर घर भी हुआ किन्तों ने लगा कि राजा को भी सत्य मालूम होना चाहिए तो वे पुत्र को लेकर राजा के दर्वार में पहुंचे जहां लड़के ने सारी बात राजा को बताई और उन्हें समझाया कि वो चांदी के सिक्का ही क्यों उठाता था पूरी बास उनका राजा बड़े प्रसंड हुए उन्होंने सोने के सिक्कों से भरा संदूक मगवाया और उसे पंडित जी को पुत्र को देते हुए बोले असली विद्वान तो तुम हो देखा जाए तो हम सब मूर्ख हैं फिर उन्होंने अपने मंद्री से कहा कि उन बेखर लोगों के लिए भी साहिता की व्यवस्ता करवाई जाए कहानी खतम क्या कह गई यह कहानी क्या सीखा हमने यही कि बुद्धिमान मनिश में मूर्ख व्यक्ति के अपेक्षा कुछ कम मूर्खताएं नहीं होती है परंतु दौनों में एक विशेश अंतर होता है मूर्ख व्यक्ति की मूर्खताएं दुनिया को मालुम होती है परंदुवे स्वेम उससे छिपी रहती है जबकि बुद्यमान व्यक्ति की मुर्खता है स्वेम उसको विदित होती है मगर वो उन्हें दुनिया से छिपा कर रखता है किसी भले उद्देश्य के लिए वैसे भी अपने सामर्थ का प्रदर्शन करना प्यर्थ है बस कर्म करते रहना चाहिए जब बक्त आएगा तो पूरी दुनिया को पता चल जाएगा कि आप कितने सामर्थवान हैं उस दिन आप सोने की तरह चमकेंगे और पूरी दुनिया आपका सम्मान करेगी